गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि किस तरह से हम लोग अपनी कस्टम क्लास लिख सकते हैं और कस्टम क्लास लिखने के बाद हम उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाकर उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि ये थीम इस तरह से कैसे किया मैंने। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी एक वीडियो बना के बता रखा है कि ये थीम मैंने कैसे किया। अगर आपने जावा की playlist एक्सेस नहीं करी है अभी तक, प्लीज़ करो यार जल्दी से जावा की playlist एक्सेस। और जितने भी लोग पूछ रहे थे कि ये कैसे किया, ये वाला वीडियो देख लेना आप, video number thirty, how to make IntelliJ IDEA look amazing, bookmark करना playlist को। अब यहाँ पर देखो मैंने राइटिंग अ कस्टम क्लास बोलकर एक सेक्शन बनाया हुआ है। क्या है ये कस्टम क्लास? कस्टम क्लास का क्या मतलब हुआ? अभी हम लोगों ने जो क्लास बना रखी थी अपने जावा के अंदर, वो जो क्लास थी वो यहाँ पर ऑलरेडी बनी हुई है, आप लोग देखो उसका नाम यहाँ पर जो हमारी फाइल का नाम है वो है। तो अगर मैं यहाँ पर राइट क्लिक करके और यहाँ पर न्यू Java Class करता हूँ और इसके बाद लिखता हूँ सी डब्ल्यू एच अंडरस्कोर, ये हमारा वीडियो नंबर कौन सा है, वीडियो नंबर थर्टी एट है हमारा। तो मैं C W H underscore thirty eight और underscore custom class dot Java करके जैसे ही एक फ़ाइल बनाऊंगा, वैसे ही यहाँ पर आप लोग देखो कि एक फ़ाइल मेरी बन गई है। अब हमेशा की तरह मैं क्या करूँगा, इसमें एक main method बनाऊंगा। तो मैं शिफ्ट एंटर दबाऊंगा और यहाँ पर मेन लिख दूंगा कुछ इस तरह से, और ये main method मेरा ऑटोमेटिकली आ गया है। ये कैसे आया main method मेरा ऑटोमेटिकली? ये इंटेलिजे आइडिया का कमाल है, क्योंकि इंटेलिजे आइडिया नहीं चाहता कि मैं इतना कुछ लिखने की मेहनत करूं, तो शॉर्टकट में मुझे मिल गया। अगर आप एंड्रॉयड स्टूडियो वगैरह में कोडिंग करते हो, अगर करते हो बाय एनी चांस, नहीं करते हो तो करेंगे हम लोग, बहुत जल्दी करेंगे, बट अगर आप लोग करते हो ऑलरेडी तो आपको पता होगा कि उसके जितने भी मुश्किल मुश्किल लंबे लंबे नाम वाले मेथड होते हैं वो इसी तरह से शॉर्टकट से आ जाते हैं। तो जो हज़ार लाइन का कोड होता है उसमें एक बड़े सॉफ्टवेयर में, वो हज़ार लाइन का कोड एक्चुअली हज़ार लाइंस नहीं होती हैं, वो काइंड ऑफ कुछ वर्ड्स होते हैं नौ सौ आठ सौ जो कि आप लोगों ने लिख कर ऑटोमेटिकली जनरेट कर लिए होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम इन चार लाइनों की बात करें, एक दो तीन लाइनों की बात करें अगर, तो ये तीन लाइन हमने सिर्फ मेन लिख कर जनरेट कर ली। तो डायरेक्टली अगर हम मेन लिख देते हैं और उसके बाद ऑटोमेटिकली कोई कोड हमारे लिए जनरेट हो जाता है, तो ऐसा नहीं है कि एक एक शब्द उसमें से हमने खुद लिखा है, वो शब्द हमारा इंटेलिजे आइडिया का भी उसमें हाथ है। तो credit goes to IntelliJ IDEA as well इतना कुछ लिखने के लिए। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि बड़े बड़े कोड से डरे ना, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ this is our custom class. अब मैं राइट क्लिक करके जैसे ही इसको रन करूँगा तो आप देखो यहाँ पर this is our custom class लिख कर आया है और कोई बड़े सरप्राइजेस नहीं है यार, ये तो बहुत ही छोटी सी चीज़ है। लेकिन जो नोट्स में मैंने आप लोगों के लिए बात लिखी हुई है उस बात का एक गहरा मतलब है। हमने एक अपनी क्लास बनाई है एम्प्लॉई नाम की, दो एट्रीब्यूट्स उसमें बनाए। We can write a custom class as follows, public class employee, और उसमें मैंने दो एट्रीब्यूट्स दे दिए हैं। ये एट्रीब्यूट्स क्या होता है और methods तो चलो हमने देखे थे, लेकिन ये एट्रीब्यूट्स और मेथड हम बना किस लिए रहे हैं ये मैं आप लोगों को भी बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं इस क्लास को ऐसे ही छाप देता हूँ। कहाँ छापूंगा मैं? यहाँ पर छापूंगा।
तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो कोड मैंने यहाँ पर लिखा है मैं उसको वापस लिख के देखता हूँ यहाँ पर और देखता हूँ कहीं मुझे कोई एरर तो नहीं मिलता है। अब मैंने एरर की बात करी ही है तो हो सकता है एरर देखने को ही मिले। देखो अंडरलाइन यहाँ पर आ गई है, इंट आईडी और स्ट्रिंग नेम यहाँ पर देखो देखने को हमें मिल गया, लेकिन ये रेड लाइन क्यों आ रही है? और ये पब्लिक मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है तो ये रेड लाइन क्यों आ रही है? अच्छा पब्लिक हटा के देखता हूँ, रेड लाइन चली गई पब्लिक हटाने से। ये क्या हुआ? मैंने पब्लिक लगाया था तो रेड लाइन आ रही थी, फिर से लगा के देखता हूँ, लेकिन मैंने पब्लिक हटाया तो रेड लाइन चली गई। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, हम एक्सेस मॉडिफायर के बारे में आगे पढ़ेंगे। अभी आप बस इतना याद रखो कि एक जावा फाइल में सिर्फ एक पब्लिक क्लास हो सकती है और आप कुछ भी नहीं लिखते हो तो एक्सेस मॉडिफायर डिफ़ॉल्ट होता है। अभी हम एक्सेस मॉडिफायर की बात ही नहीं कर रहे हैं, आपको बस इतना समझना है अभी के लिए। अगर मैं दूसरी क्लास बनाना चाहता हूँ एक जावा फाइल के अंदर तो मुझे इस्तेमाल करना पड़ेगा सिर्फ क्लास एम्प्लॉय इस तरह से इसको लिखकर। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसका एक ऑब्जेक्ट बनाऊँगा, तो मैं लिखूंगा यहाँ पर employee Harry is equal to new employee, that's it, इस तरह से। और अगर मैं इस तरह से लिखूंगा तो मैं कुछ ऐसे कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ हैरी सॉरी डॉट I D, ठीक है, और साउट करता हूँ हैरी डॉट I D. अब यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि आप जैसे ही system dot out dot println Harry dot I D लिखोगे और उसी के साथ साथ हैरी डॉट नेम लिखोगे तो ये दोनों चीज़ें अभी सेट हो नहीं रखी हैं। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा Harry dot I D is equal to twelve और Harry dot name is equal to CodeWithHarry, मान लो, ठीक है। अगर मैं इसको भी रन करूंगा फाइल को तो आप लोग देखो this is our custom class, ये वाली लाइन ने प्रिंट किया। उसके बाद एक नया ऑब्जेक्ट बना, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, इसको बोलते हैं instantiating a new employee object. क्या? Instantiating a new employee object. और Harry dot I D is equal to twelve, Harry dot name is equal to CodeWithHarry. और यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ये दोनों को सेट कर रहे हैं, सेटिंग एट्रीब्यूट्स या सेटिंग प्रॉपर्टीज। तो हमने बात की थी प्रॉपर्टीज़ की, हमने बात की थी मेंबर फंक्शंस की, यानी कि methods की, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज़ और एट्रीब्यूट्स इंटरचेंजेबली यूज़ किया जाता है। अब जल्दी से यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं इसको, रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट को अगर हम Object Oriented Programming में स्टडी कर रहे हैं तो प्रॉपर्टी क्या है और बिहेवियर क्या है, ये क्या एनालॉजी है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखो यहाँ पर हमें करना क्या है कि समझना है Object Oriented Programming क्या है। मान लो एक वस्तु है आपके पास, ठीक है, वो वस्तु कुछ भी हो सकती है, मान लो सेलफोन है, ठीक है। सेलफोन क्या क्या कर सकता है, सेलफोन रिंग कर सकता है, सेलफोन के पास आ, इसके अंदर बैटरी होती है सेलफोन के अंदर। तो सेलफोन की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं और उसका कुछ बिहेवियर होता है। प्रॉपर्टीज़ क्या है, कलर एक प्रॉपर्टी है सेलफोन की, उसके स्क्रीन का साइज़ एक प्रॉपर्टी है सेलफोन की, उसमें कैमरा कौन सा है वो प्रॉपर्टी है, ठीक है।
तो अगर मैं यहाँ पर बाय सेलफोन लिखता हूँ गूगल में, तो कोई भी एक सेलफोन खोल लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर देखो इसकी ये प्रॉपर्टी है कि यार इसके अंदर छः हज़ार एम एच की बैटरी है। उसके बाद sixty four M P quad camera, ये इसकी एक प्रॉपर्टी है, ठीक है। कोई और फ़ोन खोल लेते हैं यहाँ पर, ये खोल लेते हैं जो भी है ये। अरे सैमसंग ही क्यों खुल रहा है, अमेज़ोन खोलते हैं इस बार, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर आप लोग देखो इसमें प्रॉपर्टी लिखी हुई है और इसी के साथ साथ प्रॉपर्टी के साथ साथ इसके जो methods हैं वो क्या है, ये रिंग कर सकता है, वो एक मेथड है। तो कोई भी काम ये सेल फोन कर रहा है तो क्या है, वर्ब है, यानी कि उसका मेथड है। तो हम क्या करते हैं, एक रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट को अपने कोड में मॉडल करने के लिए हम कह देते हैं कि जो क्लास का ऑब्जेक्ट है उसके अंदर भी प्रॉपर्टीज़ और बिहेवियर होगा, यानी कि एट्रीब्यूट्स और methods होंगे, ठीक है। तो आप इसको प्रॉपर्टीज़ कह लो, आप इसको एट्रीब्यूट कह लो, बिहेवियर, फंक्शन, मेथड। बिहेवियर नाम से नहीं पुकारा जाता है मेथड को, बट मेथड और फंक्शन आप इसको इस तरह से पुकार सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं, अ, सेटिंग प्रॉपर्टीज़ ना लिखकर सेटिंग एट्रीब्यूट्स कर देता हूँ, ठीक है। और दोनों इंटरचेंजेबली यूज़ होते हैं, टर्मिनोलॉजी में कभी मत डूब जाना, कभी ये मत सोचना कि यार ये क्या है, पैरामीटर्स क्या होते हैं, आर्ग्यूमेंट्स क्या होते हैं। टेक्निकल डिफरेंसेस रहते हैं बट इंपॉर्टेंट होता है कोडिंग, ठीक है, कि यार आप किस तरह से लॉजिक को डिज़ाइन कर रहे हो, लॉजिक को कितना अच्छा आप बना रहे हो। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा प्रिंटिंग दी प्रॉपर्टीज़ या फिर एट्रीब्यूट्स, ठीक है। और यहाँ पर इन दोनों लाइन ने प्रिंट कर दिया इसको, आईडी को और नेम को। कितना आसान था। अच्छा, अगर इसके अंदर मैं एक मेथड डिफाइन करूँ पब्लिक वॉइड और मैं यहाँ पर लिखूँ प्रिंट डिटेल्स, एक मेथड अगर मैं डिफाइन कर दूँ इस तरह से और मैं कुछ ऐसे बोल दूँ कि यार system dot my name is, और मैं यहाँ पर लिख दूँ ID, sorry my ID is ID, कुछ इस तरह से, और एंड my name is, जो भी नेम होगा वो प्रिंट होना चाहिए। तो मैंने प्रिंट डिटेल्स नाम का एक मेथड इस एम्प्लॉय क्लास में डिफाइन कर दिया। ये मेरी अपनी क्लास है, कस्टम क्लास, ये वाली, ये मैंने ऐड करी है इस फाइल के अंदर, ठीक है। तो एम्प्लॉई नाम से मैंने एक कस्टम क्लास एक ऐड कर दी है यहाँ पर, और पब्लिक वॉइड प्रिंट डिटेल्स यहाँ पर मैंने एक मेथड बना दिया है। उसके बाद मैंने क्या किया, main method के अंदर इसका एक ऑब्जेक्ट बना लिया। मैंने लिखा employee Harry is equal to new employee, तो एक ऑब्जेक्ट बन गया, मेमोरी एलोकेट हो गई, हैरी नाम का एक ऑब्जेक्ट बन गया। इसका नाम कुछ और भी हो सकता था लेकिन मैंने हैरी चुना। बिल्कुल ही वेरिएबल के नाम की तरह आप कुछ भी चूज़ कर सकते हो इसको। एक बार आपने ये चूज़ कर लिया, उसके बाद आप क्या कर सकते हो कि इस पर ये मेथड रन कर सकते हो प्रिंट डिटेल्स। तो मैं प्रिंट एट्रीब्यूट्स ना करके अब प्रेफर करूँगा किसको कॉल करना, मैं प्रीफर करूँगा ये जो मैंने मेथड बनाया है इस काम को करने के लिए उसको कॉल करना। तो मैं चाहूँगा कि मैं बार बार मुझे ये ना करना पड़े, कभी भी मुझे एम्प्लॉय टाइप के ऑब्जेक्ट की डिटेल्स देखनी है मैं डायरेक्टली लिख दूंगा Harry dot print details, ठीक है। सेव किया मैंने, रन किया, और यहाँ पर देखो this is our custom class तो आएगा ही आएगा। और उसके बाद जिस तरह से मैंने इस मेथड को डिफाइन किया था प्रिंट डिटेल्स को, इसने इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के लिए इस ऑब्जेक्ट की डिटेल्स प्रिंट कर दी। अब मान लो मुझे एक और एम्प्लॉय ऐड करना है, और मान लो उस एम्प्लॉय का नाम है जॉन, ठीक है, और स्मॉल जे बनाता हूँ क्योंकि हमने बात की थी कि हम methods और वेरिएबल्स को कैमल केस में लिखेंगे। आ, अब यहाँ पर एम्प्लॉय जॉन, न्यू एम्प्लॉय मैंने किया। अब सेटिंग एट्रीब्यूट्स में जॉन का एट्रीब्यूट भी सेट कर देता हूँ मैं। मैं लिखूँगा जॉन की जो आईडी है उसको थर्टीन कर दो, और ज़रूरी नहीं है कि ये थर्टीन होना ज़रूरी है, आप सेवनटीन कर सकते हो, कोई भी इंटीजर दे सकते हो। और जॉन का नाम रख देते हैं यहाँ पर जॉन त्रिपाठी, ठीक है, जॉन त्रिपाठी रख देते हैं या जॉन खंडेलवाल रख देते हैं, ठीक है। ये मैंने रख दिया है यहाँ पर John dot I D seventeen, John dot name is equal to John Khandelwal. और उसके बाद अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि जॉन की भी डिटेल्स को प्रिंट करूँगा, और मैं इसको जैसे ही रन करूँगा, अब देखो एक बार तो ये my I D is twelve and my name is CodeWithHarry print हो गया, my name is I D, my I D is seventeen and my name is John Khandelwal, ठीक है, तो ये प्रिंट हो गया। तो आप अपने हिसाब से जितने मन चाहे ऑब्जेक्ट्स बना सकते हो इस क्लास के। एक बार आपने टेम्पलेट डिफाइन कर दी कि यार मेरी ये टेम्पलेट है, इसके अंदर ये ये प्रॉपर्टीज़ हैं, ये ये इसके बिहेवियर्स हैं, तो आईडी नाम का एक एट्रीब्यूट है, नेम नाम का एक एट्रीब्यूट है, ये एक मेथड है, जैसे आप इसको कॉल करोगे तो कुछ होगा, यानी कि ये कोड एग्जीक्यूट होगा इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के लिए। तो आपको बार बार सारी डिटेल, सारे methods को बार बार रन नहीं करना है, ऑब्जेक्ट्स बना लेने हैं, और जब भी आपको उन ऑब्जेक्ट्स की डिटेल देखनी है आपको सिंपल सा एक छोटी सी लाइन लिखनी है, डॉट प्रिंट डिटेल्स। अगर ये डॉट प्रिंट डिटेल्स नहीं होता तो आप क्या करते, या तो आप कोई फंक्शन बनाते उसको ये पास करते जॉन ऑब्जेक्ट, और अगर हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग नहीं कर रहे होते तो ये ऑब्जेक्ट भी नहीं होता जॉन। ये दो चीज़ें होती हैं, एक तो आईडी होता, एक नेम होता, तो दो चीज़ें आप पास करते उस एक प्रिंट डिटेल नाम के फंक्शन को, वो पास होती वहाँ पर, फिर एग्जीक्यूट होता फंक्शन। इसलिए ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की इतनी तारीफ़ की जाती है कि यार देखो आप ऑब्जेक्ट बना लो, एक तरह से हम क्या करते हैं अपने कोड को रियल वर्ल्ड के साथ एकदम लाइन बाय लाइन रखने की कोशिश करते हैं। अब देखो कोड एकदम रियल वर्ल्ड जैसा तो बन नहीं जाएगा, ठीक है, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि यार जो रोज़मर्रा में हम लोग बातें कर रहे हैं, जो हमारी डेली टॉक्स हैं, हम एक दूसरे को समझ पाते हैं जब एक दूसरे से बात करते हैं, लेकिन जो कोड होता है उस, वो उसकी भाषा कुछ और ही होती है।
तो मैं Object Oriented Programming को, कोड को इंसान द्वारा बोली गई भाषा और बिहेवियर्स और रियल वर्ल्ड के सिमिलर बनाने की कोशिश की जाती है जितनी हो सके, क्योंकि अगर हम अपने कोड को जब पढ़ रहे हैं हमें रियल वर्ल्ड वाली फील आ रही है, तब क्या होगा, तब हम ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा कोड बेस आसानी से मेंटेन कर पाएंगे। और जब हम बड़े से बड़ा कोड बेस मेंटेन कर पाएंगे ढंग से, तो हम कॉम्प्लिकेटेड सॉफ्टवेयर बहुत आसानी से बना सकते हैं। ठीक है, so I hope you got the point. यहाँ पर देखो मैंने क्लास विद methods करके बनाया हुआ है, इसमें मैंने कुछ और methods ऐड किए हैं जैसे कि गेट सैलरी और गेट डिटेल्स। अब जो गेट सैलरी होती है वो इंटीजर रिटर्न करेगी, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर सबकी सारे एम्प्लॉयज़ की सैलरी जो है उसको मैं सेट कर देता हूँ, मान लो 344, ठीक है, या फिर सिर्फ इन सैलरी बनाता हूँ और यहाँ पर इनकी सैलरी को यहाँ से लिख देता हूँ Harry dot salary is equal to thirty four thousand rupees और John dot salary is equal to, इसको थोड़ी कम देते हैं, बारह हज़ार ही देते हैं बस, ट्वेल्व की, ठीक है। तो ये सैलरीज हो गई दोनों की, ठीक है। तो यहाँ पर सेटिंग एट्रीब्यूट्स फॉर हैरी कर देते हैं और यहाँ पर इसको थोड़ा सा कोड को ढंग से अच्छा बनाने के लिए सेटिंग एट्रीब्यूट्स फॉर जॉन कर देते हैं। यहाँ पर ये क्या हो गया, कॉपी करी थी मैंने लाइन गलती से, फिर से कंट्रोल सी दबा दिया और उसका खामियाजा भुगता, फिर से कॉपी करनी पड़ी लाइन जॉन यहाँ पर, ठीक है, कोई बात नहीं। अब क्या करूँगा मैं कि ये करने के बाद मैं प्रिंट डिटेल्स जो कर रहा हूँ मैं ये नहीं करूँगा, मैं कहूँगा कि int salary is equal to John dot get salary. अब देखो अगर मैं जॉन डॉट गेट सैलरी लिखूंगा तो ये एक अंडरलाइन आ गई, रेड बल्ब आ गया यहाँ पे। ये कह रहा है गेट सैलरी क्या है, गेट सैलरी तो है ही नहीं इसमें, तो जी बना देते हैं पब्लिक इंट गेट सैलरी, ठीक है। एक गेट सैलरी नाम का फंक्शन बनाया मैंने और सिंपल से मैं रिटर्न कर दे रहा हूँ सैलरी। बहुत ही सिंपल सा यहाँ पर एक मेथड मैंने बना दिया। अब देखो ये चला गया। अगर मैं साउट करूँगा और सैलरी को, तो जो जॉन की सैलरी हमने सेट करी थी बारह, वो आ जाएगी। तो आप कितने भी methods बना सकते हो, मेरे कहने का ये मतलब था, ठीक है। और वो कुछ भी रिटर्न कर सकते हैं, इनफैक्ट वो ऑब्जेक्ट भी रिटर्न कर सकते हैं। अभी तो हमने प्रिमिटिव्स ही रिटर्न कराए हैं, हमने इंटीजर रिटर्न कराया है। जब हम वॉइड लिखते हैं तो उसका मतलब होता है कुछ हम रिटर्न नहीं करना चाहते। ये हमने methods वाले चैप्टर में ऑलरेडी देख लिया था। बट आप इंटीजर भी रिटर्न कर सकते हैं, आप कस्टम objects भी रिटर्न कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप सब लोग इस क्लास को और ये सारे methods को लिखना और इन methods को इम्प्लीमेंट करना प्रैक्टिस के तौर पर, ठीक है। तो ये था हमारा क्लास जो कि हमने लिखी। मुझे मालूम है कि मैंने जो पिछले वीडियो में आप लोगों को इतने सारे कॉन्सेप्ट्स बताए Object Oriented Programming के, वो आपको ओवरवेलमिंग से लग रहे होंगे। आपको लग रहा होगा कि यार एब्स्ट्रैक्शन, इनकैप्सुलेशन, इनहेरिटेंस, पॉलीमॉर्फिज्म मुझे समझ में नहीं आया। हो सकता है आपको ऐसा लगे, बट ऐसा नहीं है कि आप लोग को कोड में भी अभी ही समझना है, अभी काफ़ी हम आगे जाएंगे, इन सब चीज़ों में डीप डाइव करेंगे, टेंशन मत लेना उन सब चीज़ों की। अभी आपको क्या क्लास होती है, क्या ऑब्जेक्ट होता है, ये समझ में आ गया अगर तो that is more than enough. मैं तो कह रहा हूँ कि अगर आपको इतना सबके बाद भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग क्यों यूज़ कर रहे हैं ये बहुत क्लियरली भी समझ में नहीं आया ना, दैट इज़ ऑल्सो फाइन, आपको आ जाएगा। आप जैसे जैसे काम करोगे आपको आ जाएगा। जब मैंने पहली बार जावा स्टार्ट करी थी पढ़ना, मुझे भी समझ में नहीं आया था कि क्यों कर रहे हैं ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, लेकिन आज फील आ चुकी है इतना सारा काम करने के बाद कि यार रियल वर्ल्ड से हम डायरेक्टली मॉडल कर पा रहे हैं चीज़ों को, इतना बड़ा कोड बेस संभालना इतना आसान हो जाता है, डायरेक्टली डॉट लगा के हम बड़े-बड़े methods को एग्जीक्यूट कर दे रहे हैं, वो भी डायरेक्टली ऑब्जेक्ट पर। जैसे कि अगर आप कोई गेम बना रहे हैं, आप प्लेयर डॉट वॉक लिखेंगे वो वॉक करने लगेगा, प्लेयर डॉट वॉक लेफ्ट लिखेंगे वो लेफ्ट में वॉक करने लगेगा। तो आपके सामने एक अच्छी पिक्चर रहेगी कि अच्छा ये वाला प्लेयर है और ये लेफ्ट में वॉक कर रहा है, तो कोड समझ में आएगा आपको, क्योंकि आपने जो डेली टॉक्स होती हैं उसकी तरह लिख दिया अपने कोड को, रियल वर्ल्ड से, अ, बहुत नज़दीक बना दिया अपने कोड को, रियल वर्ल्ड मॉडलिंग कर दी कोड की अगर मैं कहूँ तो। सो आई होप कि समझ में आ गया आप सबको ये, और आपने अगर, अ, प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी तो उसको कर लेना, बट वीडियो को ज़रूर लाइक करना, और, अ, ये नोट्स जो हैं वो आपको दे दिए जाएंगे इस वीडियो के अंत में, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको नोट्स, कर लेना डाउनलोड सब लोग चैप्टर 8 के नोट्स। और, अ, इसके बाद कुछ क्वेश्चंस देखेंगे चैप्टर 8 का practice set. I hope course enjoy कर रहे हो आप सब लोग, अगर कर रहे हो तो यार लाइक ज़रूर करना, और, अ, इसको अगर आप इंस्टाग्राम पे शेयर कर रहे हो तो मुझे टैग करना मत भूलना। अगर आप मुझे टैग करोगे तो मैं आपकी स्टोरी को दोबारा से शेयर करूँगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.